नमस्कार प्यारे मित्रों तो मित्रों कैसे हैं आप से आसा करता हूँ बहुत ही अच्छे होंगे तो साथियो आज की ये वीडियो UPSI की द्रश्ट से बहुत ही इंपोटेंट है साथि साथ आपकी आने वाली UPSI और SSC ZT को भी फोकस करके ये वीडियो बनाई गई है तो साथियो हिंदी के आज के टॉप ट्रेंडिंग जो कोशन्स हैं जो की बिगत परिच्छां में बारवार पूछे जा रहे हैं इनी को देखते हुए आज के वीडियो आपके लिए बहुती महत्पूर रहने वाली है तो साथियो ज़्यादा देर न करते हुए चलते हैं कोशन्स की तरफ उससे पहले यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लिए पास में सब्सक्राइब को जरूर प्रेस करें ताकि कोई भी नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे तो चलिए देखते हैं आज का पहला प्रेसन और यदि आपको इस प्रेसन का अंसर मालूम है तो कमेंट बॉक्स में जरूर देखे जाए तो साती साथ आपको बताना इन सभी प्रेसनों में से आपके कितने सही रहे हैं और आपको इन प्रेसनों में से कितने आ रहे थे चलिए पहला कुश्चन देखते हैं कुश्चन नमर फर्स्ट है तमस सब्द का समानारती सब्द क्या है तमस सब्द का समानारती सब्द क्या है अंदकार तमासा परकात य नमस होता है, नेस्ट कॉष्चन कॉष्चन नमर टू है, उह, आए तो मैं जाओं प्रयक्ट बाक में कौन सा काल है, हे तो हे तो मतब भविस्चकाल, संभाभब भविस्चकाल, सामान भविस्चकाल, या भूदकाल, तो साथियो, ऐसे प्रेस्ञ आपको कई बार पूछ ले ज नहीं, यह जाननत सब कोई, किस अलंकार का प्रियोग हुआ है इसमें? एमक अलंकार, सिलेस, अनुपराज या उपमा, तो दोस्तो इसमें गांट के दो मीन्स होते हैं, एक गांट होती है, दुस्मनी, जैसे जब किसी से बैर या दुस्मनी होती है, तब एक जो गांट पर जाती है एक तो वो गांट होती है एक गांट होती है जैसे गन्ने में गांट जो होती है तो जिस परकार जहां गांट गन्ने में होती है बहां रस नहीं होता है इसी परकार जहां पर दो रिष्टों में गांट होती है बहाँ रसका अर्थ यह है प्रैम नहीं होता है ठीक है तो इसका सई आंसर हो जाएगा ओप्शन नमर B स्लेस स्लेस अलंकार नेश्ट कुश्चन कुश्चन नमर 4 है निर्मल का बिलोम सब्द दिये गए बिकल्पों में से कौन सा है मलिन अभद्र बिसम कोमल तो दोस्तो निर्मल का बिलोम सब्द हो जाएगा मलिन मलिन ओप्शन नमर A इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा नेश्ट कुश्चन कुश्चन नमर 5 है नेता का इस्तरी लिंग रूप दिये गए बिकल्पों में से कौन सा है नेतरी नेतर्थ नेतानी या नेता ही रहेगा तो दोस्तो इसका सई आंसर हो जाएगा उप्शन नमर 1 नेतरी जिस परकार दाता का दातरी कभी का कवितरी अबनेता का अबनेतरी इसी परकार नेता का नेतरी हो जाता है अप्षिन नमर ए नित्री करेक्ट आंसर हो जाएगा नेस्ट कोईशन कोईशन नमर शिक्त है गुड़ गुबर करना दिये गए बिकलपों में से मुहाबरे का उचित अर्थ कौन सा होगा अच्छी चीज को बुरा कहना मज़ा किरकिरा करना अच्छा और बुरा एक करना भगनास करना तो साथियो इसका सःंसर है ओप्षिन नमर भी मज़ा किरकिरा करना गुड़ गुबर करने का अर्थ होता है मज़ा किरकिरा करना नेस्ट कोईशन कोईशन नमर शेवन मया मै नहीं माकन खाया हो पंक्त में मा जो ब्यांजन दिया हुआ है इसकी आप ब्रती होई है तो बढ़ की आप ब्रती किस अलंकार में होती है अनुपरास, अतिशोग्त, सिलेज, यह मक तो साथियो यह बहुत ही इंपोर्टेंट प्रसन है अगर आपको गुमा के दे दिया जाए आपको कितने भी अलंकार आते हैं लेकिन जिस बक्त एक्जामनर आपको गुमा के प्रसन देता है तो आप अक्समात उन प्रसनों को भूल जाते हो ठीक है, तो इसमें सही आंसर इसका उप्सन नमर ए, अनुपरास हो जाएगा क्योंकि मा बेंजन की अबरती बारवार हुई है इसलिए अनुपरास लंकार है ठीक है, नेस्ट क्वेशन क्वेशन नमर एक है, सब्ज बाग दिखाना इस मुआबरे का अर्थ क्या है हिम्मत बांधना हरे भरे उद्धानों की सेर करना दोखा देना जूटे बादे करना तो साथियो इसका अर्थ हो जाएगा जूटे बादे करना उप्सन नमर D इसका सई अंसर हो जाएगा नेश्ट क्वेशन क्वेशन नमर A-9 सूर सागर किसकी रचना है सूर दास, कवीर दास, काली दास, तुलसी दास तो मित्रो तो इसका सही अंसर हो जाएगा option number A सूर्दास, सूर्दास ही सूर्दास सागर के लेखा के है next question, question number 10 है जहाँ जड़ पर चेतन का आरोप होता है बहाँ कौन सा अलंकार होता है उपमा, अनुपरा, सिलेज मानवी करण तो साथियो इसका सही अंसर हो जाएगा मानवी करण यानि परकरति को मानव के समान क्रिया कलाब करते हुए दरसा है जाता है बहाँ पर मानवी करण अलंकार होता है, ठीक है, option number D इसका सही अंसर हो जाएगा next question है, Q4U, यानि यह आपके लिए आज का present है इसका आंसर आपको comment box में देना है साहथ Academy परसकार का आरम कबसे हुआ साहथ Academy परसकार का आरम कबसे हुआ 1947, 1950, 1964 या 1968 तो मेरे पैयरे साथियो इसका क्या answer हो जाएगा यह आपको comment box में देना है साथी साथ आपको बताना है आपको जो 10% कराए हैं उसमें से आपने कितना स्कोर किया है ठीक है और आज सा करता हूँ ये वीडियो आपके लिए इंपोर्टेंट रहे ये परिसन आपको ज़्यादा से ज़्यादा आते हो इसी के साथ मिलेंगे आप नेस्ट वीडियो में तब तक के लिए जैन जवारत